Welcome to daily fact. आज हम बात करेंगे Environment Laws के बारे में, प्लस साथ में Conventions जितने भी जो है एनवायरनमेंट से रिलेटेड भारत में, एज वेल एज अगर हम बात करें वर्ल्ड में, तो जितने भी कन्वेंशन जो है वो Environment Conservation से लिंकअप करते हैं, चाहे वो ओजोन पोल्यूशन हो, मॉन्ट्रियल हो, किगाली एग्रीमेंट हो, कुछ भी C O P 29, 26, 27, 28 कोई भी हो जो रिसेंट में अभी होनी है या फ्यूचर में होगी, उन सभी को हम जो है वो आज कवर करेंगे। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हो तो आप हमारे इनिशिएटिव को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, साथ में शेयर भी कर सकते हैं। प्लस साथ में हम डिस्कस करेंगे अभी कि हमारा जो मेंस आंसर राइटिंग का जो प्लान है जिसको हम लॉन्च करने जा रहे हैं थर्ड जुलाई से, और ये जो है वो हमारा थर्ड बैच होगा। जीएस वाइज हम यहाँ पर करेंगे और 80 डेज का जो हमारा ये प्लान रहेगा जिसमें हम डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें 5 टू 7 क्वेश्चंस आपको रोज रहेंगे, यानी कि रोज के रोज प्रैक्टिस करना होगा। यहाँ पर जो है वो सबसे पहले जो हमने जो इनिशिएटिव यहाँ पर लिए हैं वो ये कि पहले हम कवर करते थे सिर्फ आंसर्स को और चेक करते थे, लेकिन अब यहाँ पर जो है वो मार्क्स भी इंक्लूड किए गए हैं कि आपको जो है वो हर क्वेश्चन के लिए जो है वो मार्क्स दिए जाएंगे, प्लस लाइव इवेल्युएशन होगी और यहाँ पर जो है वो मॉडल आंसर्स को भी डिस्कस किया जाएगा। ये टारगेट जो हमारा रहेगा वो 5 डेज का रहेगा। सिक्स्थ डे यानी कि सैटरडे को हम जो है वो हर रोज ऐसे करेंगे और संडे को जो है वो हमारा एक फुल लेंथ टेस्ट रहेगा, जिसमें अप्रॉक्सीमेट कोशिश हमारी ये रहेगी कि 10 टू 15 क्वेश्चंस जो है वो यहाँ पर रहे और एक टाइम यहाँ पर जो है वो हम सेट करेंगे एग्जाम के लिए कि हमें जो है वो प्रॉपर मेंस की जो है वो तैयारी करनी है। ये इनिशिएटिव जो है वो अगर हम बात करें एच एस और अलाइड और नायब तहसीलदार इन सभी के लिए रहेगा। प्लस साथ में हमारे स्पेशल बैचेस जो हम शुरू कर रहे हैं, जिसमें हमारा एक तो इंडियन हिस्ट्री है, अगर किसी का ऑप्शनल इंडियन हिस्ट्री है रिगार्डिंग एच एस तो वो हमें कॉन्टैक्ट कर सकता है। प्लस साथ में क्रैश कोर्स जो है वो हमने शुरू किया है अलाइड सर्विसेज के लिए, और यहाँ पर जो है वो करंट अफेयर की क्लासेस भी जो है वो लाइव इंक्लूड होती है। तो शुरुआत करते हैं Environment Laws की, जिसमें भारत में जो इंपॉर्टेंट लॉज और सबसे इंपॉर्टेंट जो लॉ आता है वो आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। एक तरह से अगर हम बात कहें कि ये एक बेसिक है, बेस है पूरा का पूरा, यहाँ इसी पर ही जो है वो मैक्सिमम सारे के सारे एक्ट जो है वो भारत में बेस्ड है और ये की लेजिस्लेशन है। अब यहाँ पर क्या है, ये कहा गया है इसमें कि इनको प्रोटेक्ट करना है इस एक्ट के अंडर किसको, एनिमल्स और प्लांट बोथ को, यानी कि एनवायरनमेंट की पूरे की बात की जा रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले याद रखना कि यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स दोनों इंक्लूड हो रहे हैं। अभी स्टेटमेंट्स एग्जाम में इस तरह से बन रही है कि अगर हमें पूरा भी आता है फिर भी वो हमें कंफ्यूज कर देते हैं, या तो वो एनिमल्स पूछ लेंगे या वो सिर्फ प्लांट्स पूछ लेंगे। तो यहाँ पर याद रखना कि वाइल्ड एनिमल्स एंड प्लांट्स दोनों इंक्लूड हो रहे हैं यहाँ पे। इसमें जो इंक्लूड किया गया है यहाँ पर प्रोटेक्शन के लिए, तो यहाँ पर जो है वो चार शेड्यूल जो है वो इसके बनाए गए हैं। एक तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि कौन सी स्पीशीज किस शेड्यूल में एडेड है, तो ये याद रखना। तो जो स्पीशीज अगर आप करंट में है तो उसको पढ़ रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल बंगाल टाइगर हो गया, ग्रेट वन हॉर्न रिहानो हो गया, या फिर अगर हम बात करें, अ, चीता हो गया, तो वो कौन से शेड्यूल में ऐड होते हैं, तो वो याद रखने बहुत जरूरी है। तो इसके 4 शेड्यूल्स हैं, जिसमें सबसे पहले आता है, सबसे पहले में वो एनिमल्स इंक्लूड होंगे जिनको जो है वो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन की जरूरत है। उसके बाद जिन वो एनिमल्स इंक्लूड होंगे जिनको कम लेवल ऑफ प्रोटेक्शन की जरूरत है, कम degree, lower degree of protection की जरूरत है। थर्ड में जो है वो प्लांट स्पीशीज के लिए इंक्लूडेड है और फोर्थ में वो स्पीशीज इंक्लूड होगी जो साइट्स के अंडर मेंशन है। साइट्स कन्वेंशन, इसको भी हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। Then उसके बाद जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, इसने जो है इसके अंडर जो है वो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस बनी है, डिफरेंट बॉडीज बनी है, जिसमें सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट जो आती है वो आती है and national tiger conservation authority. अब इसका ईयर याद रखना बहुत जरूरी है, तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो 2006 में बनी है। अब ये किसी कानून के थ्रू बनी है, तो that means ये क्या है, स्टेचुरी बॉडी है। उसके बाद wild life crime control bureau, ये भी जो है वो आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर बनता है। Wild life advisory board, wild life warden, central zoo authority, national board for wild life, ये सभी जो है वो आपके किसके अंदर बने हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के। डायरेक्ट जो है वो क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह से बनता है कि कौन सी बॉडी जो है वो किस एक्ट के अंडर बनी है, तो ये सभी जितने हैं वो बने हैं आपके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। ये ईयर भी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर इन सेतु और एक्स सेतु कंजर्वेशन के under, like national park, wild life sanctuaries, conservation reserve, community reserve, tiger reserve, ये सभी जो है वो आपके इसी एक्ट के अंडर जो है वो कवर होते हैं। और साथ में यहाँ पर यह भी कहा गया है कि हमें मतलब रेगुलेशंस यहाँ पर रखी गई है for hunting of the wild animal and birds. ये जो वाइल्ड एनिमल्स और हंटिंग के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस है, रेगुलेशंस है, ये सभी जो है वो इस एक्ट के अंडर लगती है। That means in सभी से ये क्लियर होता है कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है वो एक बेसिक एक्ट है for environment conservation in India. इसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट एक्ट है वो है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986। ईयर याद रखना बहुत जरूरी है, पेपर में पूछा गया है ऑलरेडी एक बार। तो ये एक्ट क्या करता है, ऑथराइज करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को to control and reduce the pollution from the all sources. अब सोर्सेज की यहाँ पर बात हो रही है, तो अगर सोर्स बेस्ड हम पोल्यूशन को जो है वो, अ, डिवाइड करें या डिफ्रेंशिएट करें तो या दो पार्ट्स में डिवाइड करें तो वो एक पॉइंट सोर्स होता है और एक नॉन पॉइंट सोर्स होता है। पॉइंट सोर्स लाइक हमें डायरेक्ट पता चल रहा है कि यहाँ से जो है वो पोल्यूशन हो रहा है। नॉन पॉइंट सोर्स के हमें इनडायरेक्टली कि हमें इनडायरेक्टली पता चल रहा है कि यहाँ से जो है वो पोल्यूशन हो रहा है, डायरेक्टली नहीं पता चलता। और साथ में यहाँ पर जो है वो ये एक्ट प्रोवाइड करता है procedure for setting standard of emissions और डिस्चार्ज ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूटेंट, कि कितना जो है वो पोल्यूटेंट जो है वो कितने हाई लेवल पर ये पोल्यूशन हो जाएगा, कितने लोअर लेवल पर ये पोल्यूशन नहीं होगा, ये सभी स्टैंडर्ड जो है वो आपके इस एक्ट के अंडर बने हैं। अब इतना इंपॉर्टेंट एक्ट है तो इसका बेस भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि क्यों ये एक्ट बना, इसका रीजन बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो रीजन जो था वो था भोपाल गैस ट्रेजेडी। 1984 में जो ये ट्रेजेडी हुई थी और यहाँ पर एक गैस रिलीज हुई थी, उस गैस का नाम जो है वो आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है।
Then उसके बाद यहाँ पे जो दूसरा इंपॉर्टेंट एक्ट आता है वो आता है इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927। एक तो ये याद रखना कि ये ब्रिटिश पीरियड में बना है, ठीक है, और इनका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो था to protect and conserve the forest. अब यहाँ पे फॉरेस्ट और जो फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की यहाँ पर जो बात कर, कर, कर रखी है, लेकिन कंफ्यूज यहाँ पर नहीं होना, ये एक्ट जो है वो 1927 का है। यहाँ पे सिर्फ प्रोटेक्शन की बात की है, लेकिन उन्हें जो है वो इस तरह से जो ब्रिटिश का जो यहाँ पर इंटरेस्ट था वो फॉरेस्ट जो है वो प्रोड्यूस के ऊपर था। यहाँ पर इन्होंने डिवाइड किया है फॉरेस्ट को रिजर्व्ड फॉरेस्ट, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और विलेज फॉरेस्ट, यानी कि प्रोहिबिट करना एक तरह से एक्टिविटीज को ताकि फॉरेस्ट को जो है वो, अ, गवर्नमेंट का रिसोर्स यहाँ पर बनाई जाए। प्लस यहाँ पर जो है वो जितनी भी एक्टिविटीज हैं like inside the reserved forest वो रोकी जाएगी, वो अलाउड नहीं होगी, प्रोहिबिट होगी। प्लस साथ में पनिशमेंट भी होगी in case of violation of laws. तो वहीं तब हम देख, जब हम देखते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जब लॉन्च की जाती है तो सेंट्रल जो प्रोविंसेस थे या सेंट्रल इंडिया जो था वहाँ पर जो है वो इन जो forestlaws थे उनको जो है वो वायलेशन किया गया, क्योंकि वहाँ के लोग जो है वो डायरेक्टली डिपेंड थे किसके ऊपर, फॉरेस्ट के ऊपर। आज भी अगर हम देखें तो ट्राइबल पीपल जो है फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स के ऊपर डिपेंड होते हैं, तो ले-, अगर हम वहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस करेंगे तो डेफिनेटली है कि वो हम वो रिस्ट्रिक्शंस को वॉयलेट करने की कोशिश करेंगे। तो that means अभी इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980। इंपॉर्टेंट है, ईयर भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसका। इसका जो मेन टारगेट था वो था इंश्योर करना environmental protection, environment protection and environment preservation. अब यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर कहा गया है कि मैंडेटरी सेंट्रल अप्रूवल, यहाँ पर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल जो है वो मैंडेटरी होगा रिगार्डिंग the environment या फॉरेस्ट रिगार्डिंग। इसमें इन्होंने एनकरेज किया है कि जो फॉरेस्ट लैंड है into the non forest afforestation, मतलब जो फॉरेस्ट लैंड है into the non forest purposes, यानी कि एफोरेस्टेशन जो है वो यहाँ पर प्रमोट करना इनका मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा। एनकरेज एफोरेस्टेशन मेन टारगेट। और दूसरा यहाँ पर अगर आपको इस एक्ट के अंडर जो अप्रूवल चाहिए उसमें ये कहा है कि अगर आपको फॉरेस्ट लैंड को नॉन फॉरेस्ट लैंड में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए जो है वो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी सेंट्रल गवर्नमेंट की, और वो मैंडेटरी प्रोविजन होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988। इस पॉलिसी के अंडर जो है वो एनवायरमेंटल स्टेबिलिटी की जो है वो यहाँ पे बात की गई है टू इंश्योर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, जिसमें यहाँ पर कहा गया है कि role of women, afforestation and soil erosion, ये तीनों जो है वो यहाँ पर कोर फैक्टर रहेंगे। रोल ऑफ वुमेन की यहाँ पर बात की जा रही है तो कहीं ना कहीं ये समझ आ रहा है कि अगर forestlaws लगाए जा रहे हैं तो उनको इंप्लीमेंट करना में जो है वो वुमेन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले कर सकती है। उसके बाद नेक्स्ट है the scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest right act 2006। इस एक्ट का जो है वो ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तक नहीं पूछा गया एग्जाम में, तो यहाँ से आने के चांसेस बन सकते हैं। इनका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था to restore the deprive forest right of S Ts and other traditional forest dwellers across the nation to ensure environmental preservation. अब अगर हम फॉरेस्ट के ऊपर कानून लगा रहे हैं तो that means ये कानून कहीं ना कहीं उन लोगों पर भी इंप्लीमेंट होंगे जो वहाँ रह रहे हैं। और वहाँ जो लोग रह रहे हैं, हमें उन्हें ऑटोनॉमी देनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है वो पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल ग्रुप हो। तो that means वो डायरेक्टली जो है वो फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड है। अगर हम उनकी अगर हम अगर हम फॉरेस्ट को रिस्ट्रिक्ट करेंगे, उनकी एक्टिविटीज़ को जो है वो रिस्ट्रिक्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं उनकी लाइवलीहुड जो है वो इफेक्ट हो सकती है। तो इसके रिगार्डिंग जो है वो सरकार ने जो है वो यहाँ पर जो है वो ये फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है वो लेकर आई है, ताकि जो है वो फॉरेस्ट जो ड्वेलर्स है, उन्हें भी जो है वो जो फॉरेस्ट में जो लोग रह रहे हैं, जो पर्टिकुलर वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स रह रहे हैं या ट्राइबल पीपल जो फॉरेस्ट में रह रहे हैं, उनके राइट्स को भी यहाँ पर जो है प्रोटेक्ट किया जा सके। Then उसका बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 ये ईयर पूछा गया है पेपर में मैच the following में तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो है वो कहा गया है to conserve promote sustainable use of the biological diversity यहाँ पर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का जो है वो सस्टेनेबल यूज और कंजर्वेशन दोनों की यहाँ पर बात की गई है। यहाँ पर ऐसा नहीं कहा गया कि रिस्ट्रिक्ट करना, उन्होंने कहा है कि ठीक है यूज करो लेकिन सस्टेनेबल मैनर में। साथ में इंश्योर करना है यहाँ पे free and equitable sharing of benefits कि जितना भी आपका यूज कर रहे हो उसका अगर आप सस्टेनेबल बोल रहे हो तो that means equitable sharing होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई वर्ग जो है वो पिछड़ा रह जाए। उसके बाद ये एक्ट जो है वो एनेक्ट किया गया था convention on biological diversity. Biological diversity के अंडर जो है वो ये एक्ट एनेक्ट किया गया था और ये जो एक्ट इंट्रोड्यूस हुआ था बिल फॉर्म में वो 2000 में हुआ था, 2002 में ये एक्ट बना है। यहाँ पर जो है वो प्रोहिबिट किया है transfer of the genetic material outside the nation without approval. ये स्टेटमेंट जो है वो एग्जाम में बन सकती है और इसमें पूछा जा सकता है कि इस एक्ट के अंडर जो है वो प्रोहिबिट है या नहीं है। तो अगर जेनेटिक मटेरियल भारत से बाहर जाता है तो उस केस में जो है वो यहाँ पर क्या है कि सरकार का अप्रूवल लेना जरूरी है। Regulations for the use of genetically modified organisms, regulation genetically modified organisms है उनकी रेगुलेशन के रिगार्डिंग भी ये क्वेश्चन जो है वो इस बार स्टेटमेंट यूपीएससी में बनी है 2024 Prelims में, तो यहाँ से वो स्टेटमेंट बनी है। Then उसके बाद यहाँ पर बात की गई है establishment of national state and local biodiversity fund. अगर आपको बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन कर, कंजर्व करनी है तो उसके रिगार्डिंग आपको फंड्स भी चाहिए, तो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के अंडर जो है वो फंड्स की बात की गई है, वो भी कहाँ पर, नेशनल स्टेट और लोकल लेवल पर। That means कहीं ना कहीं डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच यहाँ पर रखी जा रही है और जहां पर भी डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच होती है वहां पर कम्युनिटी पार्टिसिपेशन जो है वो बहुत कॉमन रहता है। इसके बाद यहाँ पर ये कहा गया है कि सेटअप करेंगे क्या, एक biological management committee at local state and national level. वही कि अगर आपको कम्युनिटी पार्टिसिपेशन चाहिए तो आपको एक कमेटी भी चाहिए, तो मैनेजमेंट कमेटी जो बनेगी वो किस, किस तरह से बनेगी, स्टेट लोकल और सेंट्रल लेवल पे। और यहाँ पर बायोलॉजिकल नेशनल बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी हो गया, स्टेट बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी हो गया और लोकल बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो अथॉरिटी इस तरह से बनी है। Then उसके बाद नेक्स्ट आता है कोस्टल रेगुलेशन जोन्स 2019। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो कोस्टल एनवायरनमेंट है उसको कंजर्व करने की यहाँ पर बात की गई है, प्लस साथ में सस्टेनेबल डेवलपमेंट की भी, यानी कि कोस्टल एरिया जो कि टूरिज्म सेक्टर से, टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट, तो वहाँ पर जो है वो कोस्टल एनवायरनमेंट को कंजर्व प्लस सस्टेनेबल डेवलपमेंट की यहाँ पर बात की गई है, जिसमें बीचेस मैनेजमेंट जो है वो बहुत जो है वो इंपॉर्टेंट है, इंक्लूड होती है। यहाँ पर इको टूरिज्म को प्रमोट करना का जो है वो इनिशिएटिव लिया गया है, प्लस साथ में टूरिज्म की वजह से या फिर अदर फैक्टर्स की वजह से जो यहाँ पर पोल्यूशन हो रहा है उसको भी यहाँ पर जो है वो रोकने की बात की गई है। प्लस साथ में यहाँ पर कहीं ना कहीं सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को जो है वो प्रमोट करने की भी बात जो है वो इस एक्ट के अंदर की गई है। Then उसके बाद है बायोमेडिकल वेस्ट 2016, ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स भी यहाँ पर जो है 2016 में आते हैं, जिसमें फोकस है Environment Conservation के ऊपर। प्लस साथ में ये कहा गया है कि बायोमेडिकल वेस्ट का जो है वो यहाँ पर प्रॉपर डिस्पोजल जो है वो होना चाहिए। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आती है वो आती है NGT, national green tribunal act 2010। Environment laws या एनवायरमेंट केसेस से रिलेटेड जितने भी, एनवायरमेंट से रिलेटेड जितने भी इश्यूज है वो सभी एनजीटी देखेगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट का बर्डन है उसको भी कम किया गया। और लीगल फ्रेमवर्क है, एनजीटी जो है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्वासी जुडिशियल बॉडी है। Disposal of the cases, environment से रिलेटेड मैक्सिमम केसेस जो है वो यहीं पर देखे जाते हैं। और हायर बर्डन के जो के, अ, में जो लिटिगेशन का के, जो, अ, बर्डन जो इंक्रीज, इंक्रीज हो रहा था हायर कोर्ट्स में, उसको भी यहाँ पर जो है वो कम किया गया है। साथ में ये कहा गया है ये बॉडी क्या करती है, एनफोर्समेंट ऑफ द, ये जो एनफोर्स करती है legal environmental rights, relief and compensation for damages caused, कि जितनी भी डैमेज हो रही है रिलीफ एंड कंपनसेशन है वो एनजीटी जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर रही है। एनजीटी वर्क करती है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस, और ऑर्डर्स जो एनजीटी के है वो लीगली बाइंडिंग है, but challenge in Supreme Court within 90 days की। अगर कोई सुप्रीम एनजीटी का कोई डिसीजन है, एनजीटी कोई डिसीजन ले रहा है और बहुत एनजीटी न्यूज़ में भी रहता है, तो उसका जो, अ, चैलेंज कर सकते हैं आप ऑर्डर, तो वो 90 डेज में कर सकते हैं, वैसे वो लीगली बाइंडिंग है। और प्रिंसिपल बेंच की अगर हम बात करें तो वो न्यू दिल्ली में है, और 4 जो है वो यहाँ पर रीजनल बेंचेज है, पुणे, भोपाल, चेन्नई, कोलकाता। चेयरमैन की अगर हम बात करें तो retired, retired जज ऑफ the supreme court होता है। एनजीटी डील करता है डिफरेंट एक्ट्स के साथ, जिसमें आपका वाटर एक्ट आता है 1974 का, वाटर सेस एक्ट आता है 1977 का, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आता है 1980 का, एयर एक्ट आता है 1981 का, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट आता है 1986 का, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट आता है 2002, पब्लिक लाइबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट आता है 1991 का। अब यहाँ पर ध्यान रखना कि कौन से एक्ट के साथ एनजीटी नहीं डील करता है, तो wild life protection act 1972 most important, Indian forest act 1927, forest right act 2006। इस तरह से भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में ऑलरेडी एक बार पूछा गया है कि कौन सा जो है वो एक्ट एनजीटी के अंडर नहीं आता है या एनजीटी से पावर एनजीटी लिंक नहीं करता उसके साथ। तो ये तीन एक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक प्रीलिम के लिए। Then उसके बाद है वाटर एक्ट 1974। यहाँ पर जो है वो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है वो इस एक्ट के अंडर बना है। एक बार इस तरह से क्वेश्चन जो है वो ऑलरेडी एग्जाम में एचएएस में पूछा गया है, तो इसको ध्यान रखें। एंड अगर आप, अ, इस जो हमारी ये, अ, जो वीडियो हम डिस्कस कर रहे हैं इसकी पीडीएफ जो है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हैं। और हमारा जो यूज़र नेम है वो है at the rate news paper fact, या फिर आप जो है वो Daily Facts करके भी जो है वो सर्च कर सकते हैं।
और लिंक भी आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Then उसके बाद हम बात करेंगे कंजर्वेशन, मतलब जितने भी Ozone Conservation के हम यहाँ पर बात करेंगे, और एनवायरनमेंट मतलब ओजोन से रिलेटेड जितने भी जो, अ, हमारे जो Conventions हैं उनको भी हम जो है वो यहाँ पर साथ में डिस्कस करेंगे। Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है नेक्स्ट हमारा ये। तो ओजोन की अगर हम बात करें सबसे पहले तो याद रखना ओ थ्री, ओजोन जो है वो थ्री मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन से मिलकर बनता है, जिसमें ओजोन जो है वो दो तरह की होती है, एक गुड ओजोन होती है, एक बैड ओजोन होती है। गुड ओजोन जो है वो स्ट्रेटोस्फीयर में मिलेगी और प्रोटेक्ट करती है अर्थ फ्रॉम अर्थ को यूवी रेज से, जो सन से यूवी रेज आती है उनको, उनसे जो है वो अर्थ को प्रोटेक्ट करती है। बैड ओजोन जो है वो ट्रोपोस्फीयर में होती है और इसको सेकेंडरी पोल्यूटेंट भी एक तरह से कहा गया है। रीजन क्या है यहाँ पे कि ओजोन डिप्लेशन सब्सटेंसेस है, जिसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मिथाइल ब्रोमाइड और सी एच एफ सी यानी कि hydrochlorofluorocarbon, carbon tetrachloride, carbon tetrachloride, methyl chloroform, ये कुछ जो है वो ozone depletion, ozone depletion substances है, जिसकी वजह से जो है वो यहाँ पर क्या होता है सेकेंडरी पोल्यूटेंट की फॉर्म में जो है वो ओजोन जो है वो ट्रोपोस्फीयर में बनती है। यहाँ पर ओजोन डिप्लेशन जो है वो इंपॉर्टेंट टर्म आती है। ओजोन डिप्लेशन का मतलब हो गया कि इस तरह से स्ट्रेटोस्फीयर में जो है वो एक ओजोन लेयर है, वो लेयर की जो थिनिंग है मतलब थिक, थिकनेस है वो कम हो रही है, रिड्यूस हो रही है, जिसको कहा जाता है ओजोन डिप्लेशन। और जहां पर वो ज़्यादा रिड्यूस हो रही है that is your ozone hole, ozone hole formation, वहां पर जो है वो ओजोन होल जो है वो बन रहा है। अब ग्लोबल इनिशिएटिव्स रिगार्डिंग the जो ओजोन प्रोटेक्शन से रिलेटेड या Ozone Conservation से रिलेटेड हम बात करें तो उसमें सबसे पहले आता है 1985 का Vienna convention. Non legally binding है, that means कहीं ना कहीं वॉलेंट्री था, और ये फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रीटी है, सॉरी ये फर्स्ट नहीं है, ये नॉन लीगली बाइंडिंग है। इससे पहले 1980s में जो है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं ओजोन की जो है वो बात की गई थी, क्योंकि अंटार्कटिका के ऊपर जो है वो ओजोन होल जो है वो देखा गया था, जिसके बाद जो है वो वियना कन्वेंशन 1985 में हुआ। इसके बाद 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, जिसमें सबसे पहले ये याद रखना कि ये फर्स्ट इंटरनेशनल ट्रीटी है साइन बाय the all, मतलब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को सभी कंट्रीज ने जो है वो साइन किया। That means ozone का जो इशू था वो सभी कंट्रीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। और यहाँ पर जब ये 1987 में ये साइन हुआ तो ये फोर्स के मतलब इसको एनफोर्समेंट जो है वो 1989 में हो रखी है। इस तरह से भी जो है वो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि कब जो है वो फोर्स में आया। Then उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो आता है वो आता है इसमें कि ओजोन डिप्लेशन सब्सटेंसेस की यहाँ पर बात की गई है कि हमें फेज आउट करना है ओजोन डिप्लेशन सब्सटेंसेस को कैसे। तो सबसे पहले यहाँ पर सी एफ सी को डिसाइड किया गया था कि सी एफ सी को फेज आउट करना है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को जो है वो यहाँ पे फेज आउट करना है। उसके बाद मॉन्ट्रियल में अमेंडमेंट हुई है किगाली एग्रीमेंट के साथ, किगाली एग्रीमेंट के साथ एच एफ सी यहाँ पर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को जो है वो फेज आउट करने की बात की गई है, और ये जो है वो लीगली बाइंडिंग है। किगाली एग्रीमेंट की अगर हम बात करें तो ये लीगली बाइंडिंग है और ये केम इनटू फोर्स इन 2019। इस तरह से भी जो है वो क्वेश्चन बन सकता है कि ये कब जो है वो फोर्स में आया, तो ये फोर्स में आया था 2019 में। इसके बाद सीरीज में अगर हम देखें यहाँ पर कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जो एक्ट्स थे और इनिशिएटिव्स, तो यहाँ पे जो है वो 1974 में chemist in the USA discover that the link between the CFC and the breakdown of the ozone in the stratosphere. यहाँ पर सबसे पहले 1970, जैसा हमने बात की थी कि 1970 से लेकर एटीज़ के बीच में यहाँ पर जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो ये सी एफ़ सी और ओजोन डिप्लेशन की बात यहाँ पर की गई थी। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है वो ओजोन की कंसंट्रेशन जो है वो अंटार्कटिका में जो है वो नोट की गई, कम हो रही है। फिर वेनिया कन्वेंशन हुआ, फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है वो ओजोन प्रोटेक्शन 1987 1989 में जो है वो यहाँ पर क्या हुआ है, ozone protection and synthetic green house gases management act जो है वो लाया गया, कमेंस ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। उसके बाद 1991 में यहाँ पर जो है फ़ेज़ आउट सी एफ़ सीज को यहाँ पर बात की गई है। उसके बाद 1980 1996 में यहाँ पर जो है वो फ़ेज़ आउट एच एफ सीज की यहाँ पर बात की गई है, जिसमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन शुरुआत हुई थी। यानी कि जो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वो ऑलरेडी हम यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा जो है वो फेज आउट करने की बात कर रहे थे, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अकॉर्डिंग जो है वो इसको वर्क किया जा रहा था। Then उसके बाद यहाँ पर आता है 2024 का phase out the methyl bromide, यहाँ पर जो है फेज आउट की बात की गई है और यहाँ पर use in developed countries is complete. यहाँ पर क्या है प्री शिपमेंट की तरफ जो है वो और फोकस किया गया है। उसके बाद यहाँ पर 2010 में phase out the C F C, halon, carbon tetrachloride, carbon tetrachloride and other fully hydrogenated ozone depletion substances is complete. उसके बाद यहाँ पर 2013 में जो है वो क्या हुआ है, साइंटिफिक असेसमेंट हुई है, confirm the ozone is healing, ozone जो है वो लेयर जो है वो हील कर रही है and will return to the pre nineteen ninety, nineteen eighties level by the mid century. उसके बाद 2015 में यहाँ पर बात की गई है phase out the methyl bromide for non quarantine and pre shipment uses in the developing countries is complete. तो ये कुछ Targets थे, इनको जो है वो ये इंपॉर्टेंट है, हम इनके ईयर्स जो है वो याद रख सकते हैं और ये याद लर्न करने वाला ही है, तो इसमें कुछ भी जो है वो समझने वाला जो है वो कंसेप्ट नहीं लगता है, हमें इनको जो है वो रट्टा मारना पड़ेगा। Then उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट एक्ट्स Facts की तरफ कि जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट है और इस बार भी यहाँ से क्वेश्चन बन रखे हैं यूपीएससी 2024 Prelims में। तो ब्रंटलैंड रिपोर्ट सबसे पहले एक बार ऑलरेडी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि सबसे पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात किस रिपोर्ट में की गई है। तो ब्रंटलैंड रिपोर्ट थी एक 1987 में आई थी और यहाँ पर जो है वो सबसे पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो है वो बात की गई है या सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड यहाँ पर सबसे पहले यूज़ किया गया है। उसके बाद UNEP United Nation Environmental Programme की अगर हम बात करें तो 1972 में ये बना था as a result of the Stockholm conference. Stockholm conference हुई थी और जो ये यूएनईपी है इसका हेडक्वार्टर जो है वो नायरोबी केन्या में है। और ये जो एक्ट है, मतलब ये यूएनईपी है, इसने काम करना शुरू किया था, या स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस की अगर हम बात करें तो ये 1975 में केम टू फोर्स। रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से रिपोर्ट्स जो है वो रिलीज करता है यूएनईपी। तो याद रखना कि जितने भी गैप आ रहे हैं, ठीक है, जितने भी रिपोर्ट्स में गैप आ रहे हैं वो सारी की सारी रिपोर्ट्स जो है वो यूएनईपी ही रिलीज करता है, एक्सेप्शन इसमें रह सकती है। उसके बाद that means emission gap report, adaptation gap report और ग्लोबल मीथेन असेसमेंट, ये तीन इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जो है वो कौन रिलीज करता है आपका यूएनईपी। उसके बाद है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड या world wide, world wide fund for nature, W W F, world wide fund for nature, ये एक एनजीओ है, एस्टेब्लिश्ड हुई थी 1961 में और ये पब्लिश करता है लिवन लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट। तो लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट कौन रिलीज करता है आपका वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, वर्ल्ड वाइड फंड सॉरी।
Then उसके बायोलॉजिक बायोडाइवर्सिटी फाइनेंशियल इनिशिएटिव, ये यूएनईपी का इनिशिएटिव था। कब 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 इनिशिएटिव शुरू किया था? 2012 में, अक्टूबर में। Basel convention 1992, transboundary movement of the hazardous waste and their disposal, यानी कि transboundary movement of the hazardous waste and their disposal जो है वो ये एक्ट के अंडर आता है, बेसल कन्वेंशन के अंडर आता है 1992। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट जो है वो यहाँ पे सेटअप किया था 1980s में। उसके बाद नेशनल गंगा काउंसिल जो बनी थी 1986 में, और इसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। और आपको यहाँ से बताना है कि जो गंगा रिवर है वो कौन-कौन सी स्टेट से जो है वो फ्लो करती है, उन स्टेट्स के नाम जो है वो आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हैं। और गंगा रिवर से अगर हम बात करें, इस बार भी जो है वो यूपीएससी में क्वेश्चन आ रखा है जिसमें जो है वो वेस्ट से ईस्ट की तरफ को जो है वो पूछा गया है। तो that means हमारे लिए ईस्ट टू वेस्ट और वेस्ट से ईस्ट दोनों ही जो है वो सीक्वेंस जो है वो गंगा रिवर के ट्रिब्यूटरीज का जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। Then उसके बाद चिपको मूवमेंट जो है वो 1973 में हुई थी उत्तराखंड में। से साइलेंट वैली मूवमेंट जो है वो 1973 में हुई थी केरला में। अपिको मूवमेंट जो है वो हुई थी 1983 में कर्नाटका में। और ये सभी मूवमेंट जो है वो फॉरेस्ट जो है वो कंजर्वेशन से रिलेटेड है। उसके बाद है UNESCO man and biosphere reserve 1986 में इंट्रोड्यूस हुआ था ये। और आपको बताना है कि UNESCO man and biosphere reserve के अंडर भारत से कितनी साइट्स जो है वो एडिट हुई है। London convention on marine pollution, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी इस यहाँ से क्वेश्चन नहीं बना है लेकिन चांसेस जो है वो यहाँ से क्वेश्चन बनने के काफ़ी है। 1972 में जो है वो यहाँ पर यहाँ से जो है वो 1972 में जो है वो ये London convention on marine pollution हुआ है। उसके बाद नेट जीरो Emission की अगर हम बात करें, इंडिया ने जो टारगेट रखा है वो 2070 का रखा है, चाइना ने रखा है 2060 का, यूरोपियन यूनियन ने टारगेट रखा है 2050 का और फ्रांस ने रखा है 2050। इस बार यूरोपियन यूनियन से क्वेश्चन यहाँ पर बन रखा है, यूपीएससी में पूछ रखा है, 2040 वहां पर दिया था लेकिन इसका जो एग्जैक्ट है वो है 2050। Bombay natural history society nineteen eighty, sorry, 1883 में ये बनी थी ऑर्गेनाइजेशन। और आपको बताना है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वो जो है वो कौन से ईयर में बना है। आईपीसीसी, यूएनईपी के बाद जो दूसरी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आती है that is IPCC, international sorry intergovernmental panel on climate change, 1988 में ये बनी थी। और किसने बनाया इसको? World meteorological organisation and UNEP ने, इन दोनों ने बनाया है। और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है 1950 में। इसका हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। Specialised agency of United Nation, one of the, और रिलीज करता है ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन, तो ये यहाँ पर याद रखना। Then उसके बाद यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन हम ऑलरेडी देखो यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं कि वर्ल्ड जो है वो मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को रिलीज करता है। State of climate services report, ये भी डब्ल्यू एम ओ रिलीज करता है। The state of the state of cities climate finance, ये जो है वो वर्ल्ड बैंक रिलीज करते हैं। उसके बाद आईपीसीसी को हम अगर डिस्कस करें यहाँ पर तो 1988 में बना था, दोनों ने बनाया है। और हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा और स्विट्जरलैंड। 195 जो है वो यहाँ पर मेंबर्स है इसका, और भारत इसका मेंबर है। नोबेल पीस प्राइज जो है वो 2007 में मिल चुका है along with US president Al George Al Gore के साथ जो है वो इन्हें जो है वो नोबेल पीस प्राइज जो है वो यहाँ पर मिल चुका है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में बन सकता है कि कौन सी एनवायरमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको जो है वो यहाँ पे नोबेल प्राइज जो है वो मिला है। Then उसके बाद नेक्स्ट आता है यूएनएफसीसी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये यूएनएफसीसी United Nation Framework on Convention on Climate Change, यानी यानी कि United Nation Framework Convention on Climate Change, बहुत इंपॉर्टेंट। 1992 में ये बनी थी रियो अर्थ समिट, जिसको अर्थ पार्लियामेंट भी यहाँ पर कहा गया है। और भारत इसका मेंबर है, जी हाँ भारत जो है वो इसका मेंबर है। Coalition for Disaster Resilient Infrastructure launch किया था इसको इंडिया ने at United Nation Climate Action Summit at New York in 2019। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत ने जो है वो ये इनिशिएटिव जो है वो लॉन्च किया है। Then उसके बाद इंटरनेशनल सोलर अलायंस 2015 में इसको लॉन्च किया गया था पेरिस एग्रीमेंट के थ्रू, जिसमें भारत और फ्रांस ने जो है वो इसको जो है वो लॉन्च किया है सीओपी 21 में। इसमें मेंबर्स जो इंक्लूड होते हैं वो होते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच के जितने भी कंट्रीज हैं। फोर्स नहीं है कि वो ज्वाइन ही करे, लेकिन कर सकती है। यहाँ पर जो है वो इसको ऑब्जर्वर स्टेटस भी मिला है यूनाइटेड नेशंस में, आईएसए को वो एक ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है। और हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो भारत में जो है वो इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में, हरियाणा में। आर्टिक काउंसिल की अगर हम बात करें यहाँ पर 1996 में बनी थी। मेंबर्स की अगर हम बात करें यहाँ पर, और ये ओतावा डिक्लेरेशन से बनी है। USA, Canada, Norway, Finland, Sweden, Denmark, Iceland, Russia. इस बार भी जो है वो आर्टिक यानी कि आर्ट यहाँ वाले रीजन से क्वेश्चन बन रखा है नॉर्थ सी को लेकर कि कौन सी कंट्री जो है वो नॉर्थ सी में बॉर्डर शेयर करती है। तो उसके रिगार्डिंग हमने एक ट्रिक बनाई है, आप चेक कर सकते हैं उसको, बहुत इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए ये, तो इसको इग्नोर मत करना। Then उसके बाद है Sharm el Sheikh declaration COP fourteen CBD में ये हुई थी और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की यहाँ पर जो है बात की गई। Sharm el Sheikh declaration COP fourteen biological diversity की यहाँ पर जो है वो बात की गई है, यानी कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी कंजर्वेशन पर यहाँ पर फोकस किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है रॉटरडम कन्वेंशन 1998, लीगली बाइंडिंग है, सबसे पहले याद रखना। यहाँ पर बात की गई है regarding international trade, international trade की यहाँ पे बात की है of certain hazardous chemicals in order to protect human health and environment from potential harm, यानी कि अगर उनके हार्म से जो केमिकल्स हैं उनका उनसे जो है वो ह्यूमन लाइफ को और एनवायरनमेंट को इफेक्ट पड़ रहा है, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो यहाँ पर जो है वो कन्वेंशन जो है वो लेकर आए हैं। उसके बाद Stockholm convention two, two zero two one यानी कि 2001 का जो है वो स्टॉकहोम कन्वेंशन, जिसमें बात की गई है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट, और ये जो है वो केम इनटू फोर्स हुआ था 2004 में। बेसल कन्वेंशन 1989 का transboundary movement of the hazardous waste, transboundary movement of the hazardous waste and their disposal, बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसल कन्वेंशन 1979, अभी बेसल कन्वेंशन 1979 का लिंक करता है सीएमएस के साथ, यानी कि कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज, और ये जो फोर्स में आया था वो आया था 1983 में। ये ईयर्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है Prelims के लिए, इसलिए हमने इन्हें सभी, इन सभी ईयर्स को एक साथ इंक्लूड किया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है जोहानिसबर्ग डिक्लेरेशन, और जोहानिसबर्ग डिक्लेरेशन की अगर हम यहाँ बात करें यहाँ पर तो ये 2002 में आया था, जिसमें फोकस किया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ। अब आपको यहाँ पर बताना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है वो कितने हैं टोटल।
सेवनटीन गोल्स है सॉरी मैंने बता दिया कि सेवनटीन गोल्स है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स आपको बताना है कि ये हमारा जो टारगेट है इनको अचीव करने का, वो कौन से ईयर का है प्लस ये 2015 में जो है वो अडॉप्ट किए गए हैं। तो फाइनल टारगेट हमारा जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट डेवलपमेंट गोल्स का वो कब का है, वो आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है। Then उसके बाद यूएनएफसीसी में सीओपी ट्वेंटी सिक्स जो है वो ग्लासगो में हुई थी सीओपी ट्वेंटी सेवन जो है वो इजिप्ट में हुई थी सीओपी ट्वेंटी एट यूएई में और सीओपी ट्वेंटी नाइन अजरबैजान में होगी। I hope ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा हो। Please support share and subscribe Daily Fact thank you for today.